बेटा यहाँ पे refractive index Q I upon Q O आ गया, Q I upon Q O, ठीक है। अब हमने एक एजम्पशन लेके चलनी है कि क्यू जो है वो पी के बहुत नज़दीक है, ठीक है, क्योंकि देखो ये जो यहाँ पे हमें शो हो रही है, ठीक है, जो भी चीज़ है यहाँ पे को-, पे कुछ भी रखा हुआ है, जो भी हमने पै-, सिक्का रखा है कुछ भी, वो हमें यहाँ पे शो हो रहा है। क्यों शो हो रहा है? क्योंकि इस रे और इस रे की जिस पॉइंट पे कोइंसाइड हो रहा है वहीं पे हमको शो हो रहा है ना, तो हमारी आँखों में ये रे और ये रे दोनों इकट्ठी जाएँगी तभी तो हमें यहाँ पे शो होगा, ठीक है। ये और ये रे, आँख तो अपनी इतनी बड़ी तो है नहीं भी दोनों साथ में इकट्ठे शो हो जाएँगे, इसलिए हम सोचते हैं, हम एक अजम्पशन ले रहे हैं कि जो क्यू है वो पी के नज़दीक ही है, मतलब इतनी नज़दीक है कि यहाँ से थोड़ी सी बेंडिंग ऐसे हो गई और हमारी आँख यहाँ पे है, ठीक है। उसने ऐसे अज्यूम किया है कि क्यू जो है वो पी के नज़दीक है। अज्यूम, अजम्पशन भी तो बेस्ड ही है ना, क्योंकि यहाँ पे आई के प्यूपल पे एक टाइम पे दोनों रेज तभी शो हो सकती हैं अगर दोनों रेज नज़दीक नज़दीक होंगी। दोनों रेज नज़दीक नज़दीक कब होंगी? जब पी एंड क्यू जो पॉइंट है वो दोनों नज़दीक होंगे। तो क्यू को मैंने अप्रॉक्सीमेटली पी ले लिया, तो यहाँ पे Q I upon Q O है, उसको मैं P I upon P O भी लिख दूंगी, ठीक है। पी आई क्या है? एपरेंट डेप्थ, ठीक है। पी ओ क्या है? पी ओ क्या है? Real depth. मान लो यहाँ पे सिक्का है, सिक्के की जहाँ पे हमें दि-, दिख रहा है वो एपरेंट डेप्थ है, ये पूरी रियल डेप्थ है, ठीक है। तो क्या आ गया? Refractive index of air second medium with respect to first. Second medium कौन है? Air with respect to water. उसकी क्या आ गई? Apparent depth over real depth. अगर हमने इसका उल्टा निकालना हो, देखो यहाँ पे भी देखो refractive index of air with respect to water, apparent depth over real depth. अब हमने, अगर हमने इसका उल्टा निकालना हो, refractive index of water with respect to air, यहाँ पे air with respect to water दिया है ना, तो apparent depth over real depth आ गया। अगर हमने ये पढ़ना, फाइंड करना हो तो हमने प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिबिलिटी में पढ़ा था कि ये होता है inverse of air refractive index of first medium with respect to second medium is equal to one by refractive index of second medium, medium with respect to first. अगर इनको हम शिफ्ट करते हैं तो हम उसका रिवर्स ले लेंगे। सिमिलरली ये air with respect to water था, अब water with respect to air find करना है तो इनको मैं उल्टा कर दूंगी, मतलब real depth upon apparent depth आ गई, ठीक है। अब देखो एपरेंट डेप्थ हमें कितना ऊंचा दिखाई देगा, वो क्या है? रियल, रियल डेप्थ से अगर हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर, जब वाटर में पढ़ा है, जब जिस मर्जी लिक्विड में पढ़ा है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रियल डेप्थ से डिवाइड कर देंगे तो हमें दिखाई देगा कि वो कितना ऊंचा शो हो रही है, मतलब कहाँ पे उसकी पोजीशन शो हो रही है हमें बॉ-, कोई भी चीज़ की, ठीक है। तो ये है आपका, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं, ये वाला और ये वाला, ठीक है। Next is apparent shift.
If the apparent shift क्या है, देखो ये तो है भाई रियल डेप्थ, ये है एपरेंट डेप्थ। शिफ्ट का मतलब क्या है कि अपनी एक्चुअल पोजीशन से कितना ऊपर दिख रही है, ये वाला, ठीक है, अपनी एक्चुअल पोजीशन से कितनी ऊपर वो दिखाई दे रही है, इसको बोलेंगे शिफ्ट। शिफ्ट क्या होगी, real depth minus apparent depth क्या आएगी, शिफ्ट। तो क्या आ गया, एपरेंट शिफ्ट क्या आ गया, रियल डेप्थ कितनी है टी माइनस, देखो रियल डेप्थ कितनी है टी, ठीक है, माइनस एपरेंट डेप्थ क्या आ गया T upon refractive index of water with respect to air. तो यहाँ पे वही वैल्यू पुट कर दी, ठीक है, दोनों में से टी को कॉमन लिया, one minus one by A refractive index of water with respect to air, ठीक है, ये याद रखना है। शिफ्ट और डेप्थ में कंफ्यूज नहीं होना। डेप्थ है कि कितना, डेप्थ हमारे पास ये वाली है, कितनी गहराई पे हमें दिखाई दे रही है। शिफ्ट क्या है, कितनी वो अपनी गहराई से कितनी ऊँची दिखाई दे रही है, ठीक है। अब फर्दर क्या है कि एपरेंट शिफ्ट वो किस किस पे डिपेंड करती है, एपरेंट शिफ्ट करती है थिकनेस पे। थिकनेस अगर वाटर हम जितना ज़्यादा वाटर लेंगे, ठीक है, इसमें वाटर कम लिया है, इसमें ज़्यादा लिया है, तो जितना ज़्यादा वाटर की अमाउंट लेंगे या कि जितना ज़्यादा थिक लेंगे उतनी ही ज़्यादा एपरेंट शिफ्ट आएगी, ठीक है। इसमें ज़्यादा एपरेंट शिफ्ट आएगी, इसमें थिक कम, थिकनेस कम है तो एपरेंट शिफ्ट कम आएगी। नेक्स्ट is refractive index. किसी भी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज़्यादा होगा, ठीक है, यहाँ पे थिकनेस को मान लो मैं डी ले रही हूँ, डी जितनी ज़्यादा है, सॉरी थिकनेस को मैं टी ले रही हूँ, थिकनेस जितनी ज़्यादा है तो शिफ्ट, शिफ्ट कितनी है डी, डी उतनी ही ज़्यादा है। यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज़्यादा है शिफ्ट उतनी ही ज़्यादा है, ठीक है। वेवलेंथ, वेवलेंथ का जो रिलेशन होता है वो इन्वर्स होता है, अगर वेवलेंथ ज़्यादा होगी तो शिफ्ट कम होगी, ठीक है। थिकनेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, लेकिन शिफ्ट वेवलेंथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। जैसे जैसे वेवलेंथ इंक्रीज होगी तो शिफ्ट कम हो जाएगी। रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है तो शिफ्ट सबसे कम है, वायलेट कलर की वेवलेंथ सबसे कम है तो शिफ्ट सबसे ज़्यादा है, ठीक है। ये डायरेक्ट रिलेशन है, ये इन्वर्स, लास्ट वाला इन्वर्स है। नेक्स्ट एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं, ठीक है। इन केस ऑफ ग्लास इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इतना है, therefore the thickness of glass appears only two third of the real thickness when it's viewed in the air by keeping the eye vertical through slab, ठीक है। देखो अब हम जब अगर यहाँ पे स्लैब है, ठीक है, अगर तो हम सीधा देखेंगे तो हमें उतनी ही गहराई दिखेगी स्लैब की, ठीक है। अगर हम थोड़ा सा टिल्टेड देखेंगे ना तो गहराई मतलब जो गह, जितनी स्लैब थिक है, स्लैब थिक है ना, उससे कम थिक हमें दिखाई देगी। कम थिक कितनी, एपरेंट, ठीक है, डेप्थ कितनी आएगी, रियल डेप्थ जितनी रियल में जितनी वो मोटी है या जितनी वो जितना बेस है उसका, ठीक है, divide by refractive index of glass with respect to air, ठीक है। तो कितनी कम दिखाई देगी हमें, रियल थ्री बाई टू, इसको कर दो टू बाई थ्री रियल, ठीक है? तो उसको वो कितनी यहाँ पे हमें जो रियल थी थिकनेस थी वो दिखाई दे रही थी, अगर सीधी नॉर्मल से देखें हम। अगर हम थोड़े एंगल से देखेंगे तो हमें जो उसकी थिकनेस है, जो उसका बेस है, वो कितना टू बाई थ्री उसकी रियल जो जितनी भी थिकनेस है उससे टू बाई थ्री दिखेगा। आ, उसका टू बाई थ्री पार्ट ही हमें दिखेगा। अभी उसको लगेगा कि जितनी वो मोटी है उसका टू बाई थ्री पार्ट ही रह गई है, ठीक है? तो उतनी वो मोटी रह गई है, उतनी दिखेगी हमें, ठीक है? सिमिलरली एक क्या है कि कोई भी पॉन्ड है, in the case of water, water का refractive index four by three है। सिमिलरली उसमें एपरेंट डेप्थ कितनी दिखेगी, यहाँ पे फोर बाई थ्री किया तो थ्री बाई फोर आ जाएगा यहाँ पे। तो एपरेंट डेप्थ जो होगी वो रियल डेप्थ का थ्री बाई फोर ही दिखेगी हमें, ठीक है? मतलब जितना डूंगा होगा ना, पॉन्ड होगा जहाँ आप लगा स्विमिंग पूल जो कुछ भी होगा, जितना गहरा होगा उससे थ्री बाई फोर हमें उसकी जितनी भी है ना उसके रिड्यूस कितने से हो जाएगा, मतलब कितना कम गहरा दिखेगा, ठीक है? वो क्या है, एक्चुअल का थ्री बाई फोर्थ हमें बस गहरा दिखेगा। एक्चुअल जितनी गहराई है उसकी गहराई से थ्री बाई फोर गहराई हमें दिखेगी, ठीक है? अब देखो एपरेंट बेंडिंग, अब बेंडिंग क्या है, सिमिलरली वही है सेम। हमने इसमें क्या करना है, हमने एक पेंसिल रख देनी है वाटर में, ये एक स्टिक रख दो, पेंसिल रख दो जैसे, ठीक है, जैसे ऐसे रख दी मैंने पेंसिल। लेकिन क्या होगा, जैसे स्टिक रखी तो यहाँ से स्टिक के यहाँ के कॉर्नर से जो लाइट आएगी और यहाँ से आएगी, यहाँ तक तो हमें मुझे स्टिक जिस पोजीशन में उसी पोजीशन में दिखेगी क्योंकि यहाँ पे कोई रिफ्रैक्शन नहीं हो रही। लेकिन यहाँ से लेके यहाँ तक जितनी भी पेंसिल है ना वो मुझे टिल्टेड दिखेगी, ठीक है। देखो इस पॉइंट से रे एक यहाँ पे गई है और एक ये गई, दोनों क्या होगी, away from the normal bend कर गई, ठीक है। जैसे ही बेंडिंग हो गई तो मेरे प्यूपिल को जब मेरा प्यूप आई है उस पर जो उसमें उसमें उसको क्या अपीयर होगा कि लाइट कहीं यहाँ से आ रही है, ठीक है। स्ट्रेट लाइट बनानी है ना, स्ट्रेट लाइन बनानी है तो लाइट कहीं यहाँ से आ रही है, तो उसको स्टिक पता कैसे दिखेगी, यहाँ तक तो ठीक दिखेगी, यहाँ से ऐसे लगेगा जैसे टूटी थोड़ी बेंड है स्टिक, ऐसे स्टिक दिखाई देगी, ठीक है।